साथियों नमस्कार, मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज पुनः हम लोग प्रधान शिक्षक के कट ऑफ के बारे में ही विश्लेषण करने वाले हैं। हालांकि इससे रिलेटेड हमने एक वीडियो बनाई थी, लेकिन जब इसका answer key जारी हुआ, बीपीएससी के द्वारा जो answer key जारी किया गया, उसके बाद क्या संभावनाएं नए कट ऑफ में हो सकती है, उस पर हम लोग इसमें एनालिसिस करेंगे। कट ऑफ के बारे में आप जान ही रहे हैं कि वह न्यूनतम अंक होता है जिसमें सभी पद भरे जाएं, यानी जितने भी पद हैं यदि आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो उन सभी पद को भरने के लिए कितने न्यूनतम अंक की आवश्यकता है, उन्हीं को कट ऑफ कहा जाता है। कट ऑफ कुछ बातों पर निर्भर करता है, जिसका एक एक पॉइंट करके हम लोग एनालिसिस करेंगे। पहली बातें होगी कि कुल सीट, यानी कि जो विज्ञापन के तहत कुल सीट जो निर्धारित की गई है वह सीट पे डिपेंड करेगा। उसके बाद दूसरा इसका पॉइंट पे निर्भर करेगा कि अभ्यर्थियों की संख्या कितनी है। तीसरा पॉइंट है, तीसरा बिंदु है कि अभ्यर्थियों की उस परीक्षा में उपस्थिति कितनी है। उसके बाद चौथे पॉइंट पे हम लोग चर्चा करेंगे कि अभ्यर्थियों की तैयारी किस प्रकार से है, उसकी तैयारी कितनी अच्छी है, अच्छी तैयारी है, अधिक तैयारी है, ज़्यादा तैयार होकर के अभ्यर्थी यदि परीक्षा में बैठे हैं तो निश्चित रूप से उसका कट ऑफ हाई जाएगा। लेकिन इस परीक्षा में उन अभ्यर्थियों की तैयारी किस स्तर की थी और इसका वजह क्या था, उसका भी हम लोग विश्लेषण करेंगे। और पांचवा पॉइंट में है प्रश्न पत्र का स्तर। कोई भी परीक्षा होती है तो उसका लेवल प्रश्न का क्या है उस पर भी डिपेंड करता है कि कितने अभ्यर्थियों ने कितने प्रश्न को अटेम्प्ट किया और कितना उसका सही हुआ, वह भी बातें निर्भर करेगी। उसके बाद छठे पॉइंट में हम लोग एनालिसिस करेंगे कि पास अभ्यर्थियों की संख्या लगभग कितनी है। एक अनुमान के तहत इसको हम लोग काउंट करेंगे कि कितने पास अभ्यर्थी हो सकते हैं इस परीक्षा में। तो पहला पॉइंट इसका हम लोग देखे थे कि कुल सीट, तो आप इस बात से भली भांति अवगत हैं कि बिहार लोक सेवा आयोग के तहत यानी बीपीएससी के माध्यम से जो विज्ञापन संख्या पच्चीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय में जो प्रधान शिक्षक के लिए कुल पद निर्धारित था वह था चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस। इत, इतने पदों पे नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया गया था और जिसमें जो कैटेगरीज थी इस सीट में यानी कि चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस में कोटि वाइज यानी कैटेगरी वाइज सीट भी निर्धारित किया गया था। महिला के लिए जो पैंतीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण था उसके तहत चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस सीट में यदि पैंतीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण के तहत देखा जाए तो वह चौदह हज़ार तिरानवे सीट था, लेकिन यदि महिला अभ्यर्थी इस आरक्षण के परे उनका जो क्वालिफाइंग मार्क्स अड़तालीस है, उससे अधिक वे अधिक अंक प्राप्त करते हैं तो वे अन्य सीट पर भी काबिज होंगे। तो इस आधार पे जो पुरुष अभ्यर्थी है उनके सीट की संख्या में कमी होगी, तो यह भी वहाँ पे देखा जाना है। उसके बाद यदि 35 प्रतिशत ही क्षैतिज आरक्षण के तहत महिला की जो सीट निर्धारित है चौदह हज़ार तिरानवे, और उसके बाद जो शेष बच जाता है पुरुष अभ्यर्थी के लिए वह छब्बीस हज़ार एक सौ चौवन बचता है। और अभ्यर्थियों की कुल संख्या की बात यहाँ पे करें तो कुल एक लाख उन्नीस हज़ार लगभग अभ्यर्थी इसमें शामिल हुए थे। तो हम लोग इन बिंदुओं पे चर्चा करते हैं। सबसे पहले एनालिसिस करते हैं, या जो पॉइंट हमने बताया उस पर एक एक करके चर्चा कर लेंगे। उसके बाद फिर कट ऑफ पर हम लोग अंततः जो फाइनली होगा उस पर चले जाएंगे। तो चलिए, यहाँ पे बोर्ड पे वही सारी बातें लिखी हुई है कि कुल सीट, अभ्यर्थियों की संख्या, अभ्यर्थियों की उपस्थिति, अभ्यर्थियों की तैयारी, प्रश्न पत्र का जो लेवल है और पास अभ्यर्थियों की संख्या या कट ऑफ जो बनेगा इन्हीं छः बिंदुओं पे यानी इन्हीं बातों पे डिपेंड करेगा। तो कुल सीट में समझ ही चुके हैं, इसकी चर्चा भी हम लोग किए। तो कुल सीट चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस है, यह विज्ञप्ति के आधार पर दिया गया था। तो यह सीट निर्धारित है, इसमें से जो 35 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण है उसके तहत महिला अभ्यर्थी के लिए चौदह सौ तिरानवे सीट है। शेष पुरुष अभ्यर्थी के लिए जो सीट बच जाता है वह है छब्बीस हज़ार एक सौ चौवन। इस प्रकार से चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस सीट क्लियर हो जाता है। अभ्यर्थी की संख्या, इसकी भी चर्चा हम लोग अभी किए। कुल अभ्यर्थी लगभग एक लाख उन्नीस हज़ार फॉर्म को फिलअप किया था, या फॉर्म फिलअप की बात कही गई है। कुल अभ्यर्थियों की संख्या एक लाख उन्नीस हज़ार है, क्लियर हो चुका है अभ्यर्थियों की संख्या। अब इस अभ्यर्थियों की संख्या में कितने अभ्यर्थी उपस्थित हुए, तो मैं भी इस परीक्षा में शामिल हुआ था और सफलता भी प्राप्त किया और निश्चित है मुझे पूर्ण विश्वास है कि मुझे यह पद प्राप्त हो जाएगा। लेकिन पद प्राप्त होगा, लेकिन उसके बाद क्या स्थिति, क्या परिस्थितियाँ होती है उस अनुसार से डिसीजन लेकर के इस पद को प्राप्त करेंगे, या तो फिर जैसा होगा उस अनुसार से हम आगे की जो रणनीति होगी, क्या करना है क्या नहीं करना है, इससे लेकर के भी एक वीडियो में मैं उपस्थित होऊंगा कि यदि आप अभी विशिष्ट शिक्षक बनते हैं और यदि पुराने विशिष्ट शिक्षक हैं जो कि पहले बहाल हुए हैं, यदि आपका सेवा निरंतरता रहता है, उसमें टूट नहीं होती है, तो उसका जो बेसिक पे है, बहुत सारे ऐसे जो शिक्षा मित्र हैं, पुराने शिक्षक हैं, पहले से बहाल हुए हैं, उनका बेसिक देखा जाए तो तीस हज़ार के लगभग आ चुका है और इस प्रधान शिक्षक की जो बेसिक बताई गई है तीस हज़ार पाँच सौ, तो दोनों में किसमें बेनिफिट्स होगा, किसमें लॉस होगा। और बहुत सारे शिक्षक साथी ऐसे भी हैं जो प्रधान शिक्षक का जो पद है उसका निर्वहन करने से कतराते हैं। इसमें निश्चित रूप से यदि कहीं किसी विद्यालय के आप प्रधान बनेंगे तो आपके ऊपर स्कूल की सारी जिम्मेवारियां होगी, आपके क्रियाकलाप विद्यालय में क्या-क्या संपन्न कराने हैं, सभी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप पर डिपेंड करेगी। तो इस मामले में भी बहुत सारे शिक्षक ऐसा बोलते हैं, ऐसा सुनने में आता है कि जो प्रधान शिक्षक का पद है इसमें कठिनाई है, लेकिन कठिनाई तो हर चीज़ में है, तो ऐसा ना कि कठिनाई के डर से आप भाग सकते हैं, लेकिन यह विचार अपनी अपनी है, अपना अपना सोच है, तो उस अनुसार से डिपेंड करेगा। तो यह हो गया अभ्यर्थियों की उपस्थिति। तो इस प्रकार से मैंने देखा जिस परीक्षा भवन में मैं था, जिस हॉल में था, उसमें लगभग दस विद्यार्थी, दस अभ्यर्थी अनुपस्थित पाए गए थे। तो इस प्रकार से आप आंकड़ा निकालिएगा तो लगभग, चलिए हम लोग एक अप्रोक्सीमेट की बात करेंगे तो दस हज़ार अभ्यर्थी निश्चित रूप से एब्सेंट होंगे। तो कुल मिलाकर के बात की जाए तो एक लाख दस हज़ार अभ्यर्थी परीक्षा में बैठे। उसके बाद अभ्यर्थियों की तैयारी, अभ्यर्थियों की तैयारी की बात कर लेते हैं चौथे पॉइंट में। आप इस बात से भली भांति अवगत हैं कि इसमें वैसे ही अभ्यर्थी शामिल हुए थे जो कहीं ना कहीं शिक्षक हैं, जिनकी सेवा अवधि मिनिमम आठ साल हो चुकी है। बहुत सारे ऐसे शिक्षक भी बैठे हैं जिनकी सेवा अवधि पंद्रह साल हो चुकी है, किसी का बीस साल भी हो चुका है। तो इस तरह से वह अभ्यर्थी जो कि कॉम्पिटिटिव परीक्षा होती है उस स्तर में वह नहीं रहे। वह शिक्षक अभ्यर्थी सिर्फ जो पढ़ाई का माहौल होता है, वन टू फाइव के शिक्षक है, तो उस स्तर में आप देखिएगा कि वन टू फाइव में जो सिलेबस है, चाहे हिंदी हो, हिंदी तो पूछी नहीं गई थी, आपका पर्यावरण हो जाएगा, उसके बाद गणित हो, तो या तो फिर वन टू एट की बात करें तो जो भी विषय है उस विषय के स्तर का प्रश्न पूछा नहीं गया था। आप विद्यालय में उन्हीं प्रश्नों से जूझते हैं प्रतिदिन, आपके पास समय नहीं बचेगा। नौ बजे से साढ़े चार पाँच बजे तक आपको विद्यालय में रहना है, थके मांदे जब घर आएंगे तो तैयारी कहाँ से हो पाएगी, निश्चित है। तो अभ्यर्थियों की तैयारी यहाँ पे उन शिक्षक अभ्यर्थियों की तैयारी समझिए नगण्य है।
कुछ दस परसेंट ही अभ्यर्थी को लेकर के चलें जिसकी तैयारी है, जो कहीं शिक्षा कोचिंग क्षेत्र से जुड़े हों या तो फिर उनकी पहले की तैयारी है या तो किसी न किसी बहाने से वह पढ़ाई में जुड़े हुए हैं कॉम्पिटिटिव स्तर से, या तो फिर आपकी जो पूर्व की तैयारी है वह तैयारी यहाँ पे कुछ न कुछ काम आई हो तो वह हो सकती है। लेकिन पढ़ाई एक ऐसा स्तर है, पढ़ाई एक ऐसी चीज़ है, जब तक आप उसका पुनर्अभ्यास नहीं करेंगे तब तक आपके बस की बात नहीं है। पढ़ाई किसी की बपौती चीज़ नहीं है जो कि आप एक बार पढ़ें तो सब दिन रह जाएगा। तो इन अभ्यर्थियों के साथ परेशानी हुई यही कि वे तैयारी नहीं कर पाए, बशर्ते उनको तीन महीने का समय क्यों नहीं मिला हो। स्कूल से आने जाने में सारा समय इन्वेस्ट हो जाता है, उनकी एनर्जी लॉस, उनकी सभी एनर्जियाँ वेस्ट हो जाती है स्कूल में, तो फिर घर में आकर के वो तैयारी तो कर ही नहीं सकते हैं। तो तैयारी के मामले में कही जाए नगण्य। उसके बाद अभ्यर्थियों की तैयारी के बाद हम लोग प्रश्न पत्र का स्तर भी देख लेते हैं। तो प्रश्न पत्र का स्तर कोई इजी नहीं था, मॉडरेट से भी कह सकते हैं ऊपर। प्रश्न पत्र का स्तर आप देखे ही होंगे, परीक्षा दिए ही हैं, तो उसमें देखे होंगे कि जो डीएलएड से संबंधित प्रश्न था वह सामान्य सा प्रश्न नहीं था। बहुत सारे प्रश्न जो कि एक अच्छे अच्छे परीक्षा में पूछे जाते हैं वैसे प्रकार के प्रश्न थे। प्रश्न काफ़ी उलझाया हुआ था, यदि आप थोड़ा सा भी मिस करेंगे तो सही से उसका सटीक आंसर नहीं दे पाएंगे। वैसे भी प्रश्न का सामना हम लोगों को करना पड़ा। उसके बाद जनरल स्टडी में भी आप देखे होंगे तो बहुत सारे ऐसे मैथमेटिक्स था, गणित था जो कि वन टू एट के लेवल का नहीं था। उसमें थोड़ी सी भी यदि आप गलतियां करते हैं, चूकते हैं, तो निश्चित रूप से आपका वह प्रश्न सही नहीं जाएगा। उसके बाद आप देखे ही होंगे साइंस से भी बहुत सारे प्रश्न थे, हिस्ट्री से भी था, ज्योग्राफी थे, यानी आर्ट्स से भी प्रश्न था, जो कि पूरा सिंपल नहीं कहें उसे, प्रश्न का स्तर समान रूप से यदि कहा जाए अंततः तो वह कठिन ही था। तो प्रश्न पत्र का भी स्तर कठिन था। उसके बाद पास अभ्यर्थियों की संख्या की बात करें, तैयारी अच्छी नहीं है, बहुत दिनों से उनकी तैयारियां छूट चुकी है। तो इस प्रकार से एक लाख अभ्यर्थी लेकर के चलें, एक लाख दस हज़ार, तो इसमें मिला जुला करके हम, मेरा जो अनुमान है, कारण आंसर की मिलाने के बाद बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों से हमारी मुलाकात हुई तो उनका रिज़ल्ट अच्छा नहीं बना। बहुत सारे अभ्यर्थी क्वालिफाई भी नहीं कर पाए, जो minimum category wise qualify number दिए गए थे उसको भी वो क्रॉस नहीं कर पाए। आप भी मुआयना लगाए होंगे कि बहुत सारे अभ्यर्थी फेल हो चुके हैं। तो इस प्रकार से हम एक लाख दस हज़ार में चलिए साठ हज़ार अभ्यर्थी पास लेकर के चल रहे हैं और सीट की संख्या आपकी यहाँ पे निर्धारित थी चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस। तो साठ हज़ार अभ्यर्थी पास हुए हैं, उसके बाद सीट आपका चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस है। तो साठ हज़ार में महिला अभ्यर्थी का जो सीट निर्धारित है पैंतीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण के ही तहत लेकर के चले तो चौदह हज़ार तिरानवे सीट है। तो चौदह हज़ार तिरानवे सीट, और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि महिला अभ्यर्थी में मात्र 10 से बारह हज़ार अभ्यर्थियों ने ही फॉर्म को फिलअप किया था और यदि सिर्फ वे महिला अभ्यर्थी क्वालिफाई कर जाते हैं, अड़तालीस अंक प्राप्त कर लेते हैं, तो निश्चित रूप से वे प्रधान शिक्षक बन जाएंगे। इसमें कोई किंतु परंतु की बात नहीं है। तो दस हज़ार इसमें भी लेस कर देते हैं तो पचास हज़ार सीट आपका बचता है, यानी पचास हज़ार सीट नहीं, पचास हज़ार अभ्यर्थी सफल हुए हैं answer key की सहायता से। तो पचास हज़ार के आधार पे यदि हम कट ऑफ का निर्धारण करें तो सभी कैटेगरीज में मेरा ऐसा सोच है, मेरा ऐसा विचार है कि सभी कैटेगरी में आप पाँच अंक ऐड कर दें। तो कुछ कैटेगरीज को छोड़ दिया जाए, जैसे फीमेल कैटेगरी को छोड़ दें, उसकी तो बात ही ना करें, जितना भरे हैं क्वालिफाई कर जाएंगे तो निश्चित रूप से सभी का हो जाएगा, या तो फिर देखा जाएगा ऐसा कि उसका सीट भी कहीं ना कहीं खाली भी रह जाए। उसके बाद पचास हज़ार अभ्यर्थियों की जो संख्या पास वाली है, क्वालिफाई वाली, तो उसके लिए हमने यहाँ कट ऑफ तैयार किया है। इसी के आधार पर पाँच अंक आप जोड़ते चले, उसी में आपका फाइनल एक सीट निर्धारित हो जाएगा। तो यहाँ पे कैटेगरी है, पास मार्क्स है और कट ऑफ मार्क्स है। जनरल के लिए साठ अंक निर्धारित था, एक सौ पचास में आपको चालीस परसेंट लाना था, तो उसमें साठ अंक यदि आप प्राप्त करते हैं तो क्वालिफाई है, पास हो चुके हैं। और कट ऑफ के लिए आपका पैंसठ, इसमें साठ में पाँच जोड़ दीजिए, पैंसठ से सत्तर, एक अनुमान है कट ऑफ, कोई फाइनल वैसा मार्क्स नहीं है जो कि हम बता सकते हैं या तो कोई भी चैनल वाले बता सकते हैं, लेकिन लगभग आप सभी चैनल में इसी कट ऑफ को देखे होंगे, इसी आधार पर सभी लोगों ने अनुमान लगाया और इस आधार पर ही उम्मीद रखिए कि निश्चित रूप से कट ऑफ ही जाएगा। तो साठ मिनिमम क्वालिफाइंग है तो इसमें पैंसठ से सत्तर रखिए, कुछ बढ़े लेकिन सत्तर से अधिक नहीं हो सकता है। अब बीसी कैटेगरी की बात करें तो इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स जो पास होने के लिए मार्क्स था पचपन था, और इसमें पाँच आप जोड़ दीजिए पचपन में तो साठ से चौंसठ में आपका कट ऑफ़ निर्धारित हो जाता है। ईबीसी अत्यंत पिछड़ा वर्ग कैटेगरी के लिए इक्यावन अंक निर्धारित था, तो इसमें पचपन से अंठावन आपका कट ऑफ़ रहेगा और एससी में अड़तालीस था तो अड़तालीस से तिरपन इसको रखिए, यानी कि जो क्वालिफाई करेंगे एससी कैटेगरी वाले उनका निश्चित है। उसके बाद एसटी में अड़तालीस था मिनिमम, लेकिन इसका कुछ कट ऑफ आया जाता है, चौवन से पचपन रखिए। और जो दिव्यांग है पीडब्ल्यूडी के अंतर्गत तो मिनिमम अड़तालीस तो उनको चाहिए क्वालिफाई के लिए, लेकिन यदि उससे वो दो तीन अंक ज़्यादा लाते हैं तो निश्चित रूप से उनकी सफलता यानी कि उनका एक पद निश्चित हो जाएगा। और ऑल फीमेल चाहे किसी भी कैटेगरी को हो, जनरल हो, एससी एसटी हो, या तो फिर बीसी हो, या तो फिर ईबीसी हो, यानी कि किसी भी कैटेगरी की महिला के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स अड़तालीस था और यदि वे अड़तालीस लाते हैं तो वे निश्चित रूप से अपने एक सीट के हकदार हो जाएंगे। इस बात को भली भांति समझ ही चुके हैं क्योंकि महिला अभ्यर्थियों की संख्या अधिक नहीं है और अधिक नहीं है और सीट यहाँ पे अधिक है, तो निश्चित रूप से सिर्फ उन्हें क्वालिफाई करना है। तो इस आधार पे हम लोगों ने इस बात का डिस्कस किया, इस बात का एनालिसिस किया कि यह जो कट ऑफ डिपेंड करता है वह पाँच छः बातों पे डिपेंड करता है और सभी का हम लोग एनालिसिस किए, कुल सीट की संख्या, अभ्यर्थियों की संख्या, अभ्यर्थियों की उपस्थिति, कुछ अभ्यर्थी एब्सेंट भी करेंगे निश्चित रूप से हर परीक्षा में ऐसा देखा जाता है, अभ्यर्थियों की तैयारी, प्रश्न पत्र का स्तर, उसके बाद पास अभ्यर्थियों की संख्या, उसी के आधार पर कट ऑफ तैयार होता है। बस आज के वीडियो में हम लोग इन्हीं बिंदुओं को लेकर के उपस्थित हुए थे कि प्रधान शिक्षक में कट ऑफ कितना हो सकता है। बस, thanks for watching, good bye.